हेलो दोस्तों, मैं doctor Animesh MS general surgeon आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल SURGERYONLINE पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है जिनको hairfall की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, गंजापन है, हेयर लॉस है, जगह-जगह पर बाल कम है, या फिर सिर पे बहुत बड़ा एरिया बन गया है जहाँ पर बाल बिल्कुल भी नहीं है, एंड्रोजेनिक alopecia की प्रॉब्लम है या alopecia एरिएटा है। hairfall की अगर किसी भी तरह की आपको प्रॉब्लम है, हेयर लॉस की प्रॉब्लम है, बाल नहीं है, तो ये वीडियो आप ज़रूर देखें। इसमें मैं minoxidil को लगाने का सही तरीका बताऊंगा। दोस्तों, minoxidil के बारे में मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियो में बताया है आपको। तो minoxidil के सात आठ चीज़ें जो सबसे इम्पॉर्टेंट हैं, अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो ये आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि सभी को जानकारी मिले। और अगर आपका कोई सवाल है तो SURGERYONLINE APP download करके हमसे फ्री ऑफ कॉस्ट consultation ले सकते हैं। तो दोस्तों, hairfall की अगर प्रॉब्लम है, हेयर लॉस है, तो हम एडवाइस करते हैं minoxidil solution. Minoxidil एक hair regrowth का solution होता है जिससे बाल का regrowth होना शुरू हो जाता है, नए बाल आने लगते हैं। जहाँ पर बाल कम है या जहाँ पर बाल बिल्कुल नहीं है वहाँ पर बालों का regrowth होने लगता है। अब अगर आप minoxidil यूज़ करते हैं तो आपको किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना है। तो सबसे पहली चीज़, minoxidil को कभी भी गीले बालों में नहीं लगाना है। Minoxidil को हमेशा ड्राई स्कैल्प में लगाना है। कभी भी नहाने के तुरंत बाद अपने बालों में minoxidil ना लगाएं। बालों को अच्छी तरह सुखा लें, तौलिए से सुखा लें, ड्राई कर लें और फिर minoxidil को अप्लाई करें। दोस्तों, अप्लाई करने के लिए minoxidil के बॉक्स के अंदर एप्लीकेटर आता है, ड्रॉपर आता है या स्प्रेयर आता है। तो यूजुअली मैं रिकमेंड करता हूँ ड्रॉपर से, क्योंकि ड्रॉपर से अगर आप लगाएंगे तो बालों की जड़ों तक minoxidil जाएगा और जड़ों को minoxidil मिलता है तो फिर regrowth वहाँ से शुरू होता है। अगर आप स्प्रे करेंगे या अगर आप ऊपर ऊपर तेल की तरह minoxidil को लगाएंगे तो minoxidil हो सकता है जड़ों में ना पहुँचे और इफ़ेक्ट शो ना करे, इसलिए ड्रॉपर यूज़ कीजिए। ड्रॉपर से minoxidil को लगाना है और लगाने के बाद आप थोड़ा हल्के हाथ से इस तरीके से रब कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा मसाज करने की ज़रूरत नहीं है, हल्के हाथों से बिल्कुल इस तरीके से आप रब कर सकते हैं। ध्यान रखिए, रब करने के बाद दोस्तों हाथों को अच्छे से साबुन से धोना है। फीमेल स्पेशली ध्यान दें कि अगर minoxidil को लगा रहे हैं तो फोरहेड पे या फेस पे ना आए, क्योंकि अगर वो फोरहेड या फेस पे आएगा तो उसका जो इफेक्ट है, जो hair regrowth है, वो अनवांटेड हेयर्स आपको करा सकता है। तो इसलिए कोशिश कीजिए जब भी आप minoxidil का यूज़ कर रहे हैं तो फोरहेड या फेस पे बिल्कुल ना लगे, स्पेशली फीमेल्स। दोस्तों, minoxidil अगर आप लगाते हैं तो रिकमेंडेड डोज होता है वन टू one point five M L. अगर आप minoxidil दिन में दो बार लगा रहे हैं तो सुबह one to one point five M L लगाना है और इसी तरह शाम को भी one to one point five M L. एक डेढ़ एम एल से ज़्यादा minoxidil एक बार में नहीं लगाना है आपको।
तो मतलब दिन भर में आप दो या तीन एम एल लगा सकते हैं, उससे ज़्यादा minoxidil आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है। पूरे सिर में minoxidil को लगाने की ज़रूरत नहीं है। जिस जगह पर बाल कम है सिर्फ उसी जगह पर minoxidil को अप्लाई करना है। अगर आपके स्कैल्प में इन्फ्लेमेशन है, सूजन है, खुजली बहुत ज़्यादा होती है या वाइट फ्लेक्स हैं या फिर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है जिससे आपको सिर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, घाव बन गया है, तो आप minoxidil को बिल्कुल यूज़ ना करें। उस समय के लिए minoxidil को बंद कर दें, पूरी तरह से घाव को हील होने दें। अगर घाव ठीक हो जाता है दस पंद्रह दिन में, उसके बाद आप minoxidil को शुरू कर सकते हैं। minoxidil को लगाने के बाद कम से कम चार घंटे तक ना बालों को धोना है, ना ही आपको सोना है या फिर ना ही आपको हेलमेट पहनना है। दोस्तों, अगर आप ऐसे काम कुछ भी करते हैं तो इससे minoxidil की एफिशिएंसी कम हो जाती है। अगर आप सोएंगे तो जो minoxidil सिर में लगा था वो तकिए में लग जाएगा, या फिर अगर आप नहा लेंगे तो वो धुल के निकल जाएगा तो इफेक्ट शो नहीं करेगा, या हेलमेट पहन लेंगे तो वो हेलमेट में लग जाएगा, इसलिए वो रिजल्ट शो नहीं करेगा। तो आपको कम से कम चार घंटे तक ये चीज़ें नहीं करनी है। दोस्तों, minoxidil का जो बेस्ट रिजल्ट आता है वो तीन से चार महीने तक यूज़ करने में आता है। अगर आप एक महीने में यूज़ करके बंद कर देंगे तो आपको रिजल्ट हो सकता है बिल्कुल ना मिले। इसलिए minoxidil को जो हम रिकमेंड करते हैं वो तीन से चार महीने कम से कम दिन में दो बार लगाने को एडवाइस किया जाता है। और जब तक आप minoxidil को अप्लाई कर रहे हैं तब तक कोई भी सैलून बेस्ड प्रोसीजर जैसे कर्लिंग, स्ट्रेटनिंग या किसी भी तरह का हीटिंग टूल का इस्तेमाल ना करें, उससे बाल आपके कमज़ोर होते हैं। दोस्तों, आप शैम्पू का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन किसी और तरह का तेल, लोशन, क्रीम, सीरम का प्रयोग बिल्कुल बालों में ना करें। हेयर कलरिंग भी आपको नहीं करनी है। शैम्पू अगर करना चाहते हैं तो शैम्पू कर सकते हैं, हफ्ते में तीन या चार बार कर सकते हैं। हर बार minoxidil लगाने से पहले शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि minoxidil के साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं। आप मुझसे इसी तरह जुड़े रहें। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका सवाल है तो कमेंट कर सकते हैं। SURGERYONLINE APP से हमसे डायरेक्ट कंसल्ट कर सकते हैं, वहाँ पर भी minoxidil है अवेलेबल, आप वहाँ से minoxidil ले सकते हैं। SURGERYONLINE APP का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और अगर आपका छोटा-मोटा सवाल है तो instagram पर भी आप हमसे सवाल अपने पूछ सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।